Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहा था JADAVPUR UNIVERSITY को लेकर कि इसमें ADMISSION PROCESS आप बतलाइए कैसा ADMISSION होता है। तो बतला दूं, इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में मैंने इस पर बात किया था, फिर भी इस पर हम सिर्फ जानेंगे कि ADMISSION आपका कैसे होता है, वेरियस कोर्सेज आपको प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो आपके ADMISSION कैसे होते हैं, कब फॉर्म आएगा, क्या फॉर्म आ चुका है। तो बतला दूँ सबसे पहले कि फॉर्म अभी नहीं आया है। सिंपल प्रोसेस है ADMISSION PROCESS, इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाने वाला है। तो सबसे पहले देखिए नोटिस कहाँ आएगी, जो जो भी यहाँ पर जो है ADMISSION PROCESS से रिलेटेड, तो आपको नोटिस यहाँ पर दिख जाएगी टॉप पे भी, आप नीचे देख सकते हैं जैसे सत्रह तारीख का नोटिस आया है, ठीक है। उसी तरह आपके बहुत सारे नोटिस यहाँ पर आकर अपलोडेड होते हैं, तो ये साइट पे तो आपको पता चल जाएगा नोटिस कब आई है एग्जामिनेशन वगैरह से रिलेटेड। बात करें यहाँ पर जो है कैसे ADMISSION होता है आपका, तो देखिए यहाँ पर जो है आपका ADMISSION होता है। सबसे पहले यहाँ पर जो है फॉर्म फिलअप करना होता है आपको। फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे तो बता दूं, यूनिवर्सिटी के साइट से ही आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, आपको किसी भी पोर्टल से ओपन नहीं करना। यूनिवर्सिटी में लिंक दी हुई रहेगी, नोटिस आप ओपन करना है या आपको पोर्टल में जाना है, तो यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन मिल जाएगा ADMISSION के लिए। उसमें जाकर जो है क्या क्या आपको डिटेल्स देने होते हैं, तो सिंपल आपको यहाँ पर जो है पर्सनल डिटेल्स माने मांगे जाएंगे, एजुकेशनल डिटेल्स, आपने कहाँ से पढ़ाई की, ठीक है। और जो है आपको लास्ट में बोल दिया जाएगा कि आपको पे करना है, कितनी फ़ी यहाँ पे करनी होती है। तो बता दूँ वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ जो है लास्ट ईयर का कोर्स था, हो सकता है इस बार टू हंड्रेड कर दिया जाए, तो आपको जो है पे करना होता है यहाँ पर जो है ADMISSION चार्ज। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं या नहीं, तो बतला दूँ मेजोरिटी ऑफ कोर्सेज में यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं, बैचलर वाले पे भी होते हैं और जो है मास्टर्स वाले पे भी होते हैं। कुछ कोर्सेज है जिसमें नहीं होते, तो उसकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ बहुत सारे कोर्सेज है। आपको कोर्सेज यहाँ देख सकते हैं, कोर्सेज जाकर कहाँ से, तो बतला दूँ ADMISSION में जाना है, कोर्सेज में आपको देखना है जाकर। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है बोला गया है आर्ट्स में, आप देख लीजिए, सर्च करते हैं तो देखिए इतने सारे कोर्सेज आपको प्रोवाइड की जाती हैं। तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन लगभग सबका होता है यहाँ पर, और कुछ कोर्सेज में एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं होते, तो उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा ताकि यहाँ पर जो है आपको लंबा ना जानना पड़ जाए, ठीक है। नॉर्मली जान लीजिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे, मेजोरिटी ऑफ कोर्सेज में एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं बैचलर वाले कोर्सेज में। और जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन कहाँ होते हैं तो बता दूं, उसके लिए जो है आपको सेंटर्स और डेट आपको प्रोवाइड कर दी जाती हैं। इस बार जो है कुछ भी अपडेट अभी तक नहीं आया है, हो सकता है मेजर चेंजेस देखने को मिले, परसेंटेज के बेसिस पर ADMISSION हो जाए आपकी, पर ऐसे चांसेस कम लग रही कि यूनिवर्सिटी यहाँ पर जो है आपके जो है मार्क्स के बेसिस पे लेगा। फिर भी बहुत सारे यूनिवर्सिटी कर रहे हैं, इसलिए कुछ भी नहीं कर सकते इस पर। जब भी डेट वगैरह आएगी तभी पता चल पाएगा हमको कि क्या होने वाला है यहाँ पर, आपके ADMISSION PROCESS कैसे होंगे, ठीक है। पर जो है नॉर्मली जहाँ तक हमें पता है यहाँ पर आपके जो है एग्जामिनेशन होते हैं, एग्जामिनेशन में जो है सिलेबस आपको प्रोवाइड कर दी जाती है। सिलेबस की वीडियो मैं कोशिश करूंगा आप जल्दी ही बनाऊं, क्या क्या आपसे पूछा जाता है। ज़्यादातर जो है आपके लास्ट ईयर जो है लास्ट ईयर से ही रहते हैं, जैसे आप अप्लाई कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस में तो पॉलिटिकल साइंस से ही क्वेश्चन होंगे, आपने जो पढ़ा होगा क्लास इलेवन और ट्वेल्थ में।
और उसी तरह जो है बाकी सब्जेक्ट में भी होते हैं। फिर भी मैं अच्छे से यहाँ पर जो है कोशिश करूँगा कवर करने की भी सिलेबस। तो सिंपल जो है आपका ADMISSION PROCESS क्या है, फॉर्म आपको फिलअप करना होता है, एग्जामिनेशन आपके होते हैं, उसके बाद क्या होता है तो सिलेक्शन लिस्ट आती है। सिलेक्शन लिस्ट कैसे आएगी, आपने जो स्कोर करा है उसमें सिलेक्शन लिस्ट आपको अपलोड कर दी जाती है, कहाँ यूनिवर्सिटी के साइट पे यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। अपलोड करेंगे, जैसे आपने नोटिस देखा था शुरू में आपको लोगों को दिखाया तो हमें उसी तरह वहाँ पर जो है आपके यहाँ पर नोटिस लग जाएगी कि आपने ये ये जो है सिलेक्टेड हुए हैं इन सब्जेक्ट में, ठीक है। तो उस पर फिर जाकर आप जो है एडमिशन डेट आपको दिया होता है, आप यहाँ से एडमिशन जाकर जो है कराते हैं, फिर आपका एडमिशन हो जाता है, क्लासेस वगैरह स्टार्ट हो जाती हैं, फिर आप जो है वहाँ पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। सिंपल यही ADMISSION PROCESS था। और जो है इसमें काफ़ी सारी चीज़ें और भी हैं बतलाने को, तो एक वीडियो में मैं बतलाऊँ तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, क्योंकि बहुत अलग अलग स्ट्रीम्स के भी लोग देखते हैं और जो है किसी पार्टिकुलर स्ट्रीम्स की मैं बात करूँ यहाँ तो वो जो है सही नहीं होगा, क्योंकि उन्हें वो इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, तो क्यों वो टाइम वेस्ट करें यहाँ, ठीक है। इसलिए मैं अलग से ज़रूर बताऊँगा जितने भी स्ट्रीम्स में कुछ हमें अलग देखने को मिलता है। तो अभी तक की जो है फॉर्म वगैरह नहीं आई, अपडेट कुछ भी नहीं आया, जब भी आएगी मैं अपडेट कर दूंगा। Thanks for watching, best of luck.